हाई एव्रिवान आप सबका स्वाज़े दे मेरे इस चानल में दुवीद फॉचुन 3 6 9 अर आज हम चेक आउट कर रहे हैं आपके पार्टनर के मॉर्निंग थॉट्स और मॉर्निंग एनोजीज लेकिन उससे पहले यह जान ले कि यह एक जेंडरल टांडर्स कलेक्टिव हैं जब मैं काज को शपल करूं अपने पार्टनर अपने स्पेसिफिक पॉर्सन को याद कीजिए ताकि रीडिंग बहुत ही अच्छे लेवल से आपके साथ रेजोनेट करें मेल फीमेल कोई भी एज़रूप का पॉर्सन बिल्कुल इस रीडिंग को चेक आउट कर सकता है स तो स्टार्ट करतें इस रीडिंग को अपने पार्टनर के बारे में सोचें उनका नाम दीजिए और मेरे साथ प्रे कीजिए देखनें आपके पार्टनर के मॉनिंग थाउट्स फीविंग्स आपको लेकर क्या हैं लेट्स टार्ट पीस रवाइन इन वोर्स इंचुल परग गाइ प्लीस बतायों मेरी ब्योंट्व ओ जिस्क्राइब के बारे में इस समय मेरी वीवज और सोच रहे हैं उसlast के मैं थाथ उस्व समय मेरी वेवर्स के लिए क्या है सबसे पहले यहांगे ड्याहाँ यकल कर आई है next we have two of vans seven of cups page of cups two of cups ten of pentacles queen of vans and bottom energy is four of pentacles great okay so maybe just safety के बारे में आप इस समय सोच रहे हैं उनके zodiac signs Aries, Leo, Sagittarius Cancer, Scorpion, Pisces Taurus, Virgo, Capricorn के energy काफी स्ट्रॉंग है यहाँ पर जैसे जिसे और cards आएंगे और zodiac signs भी हम देखेंगे फिल्हाल यह zodiac signs है यहाँ पर मैं आपको साथ साथ बाकी जूर्यक्स भी बताती रहूंगी सबसे पहले यहाँ पर Ace of Vand के energy निकल कर आ रही है जो कि कहीं ना गहीं मुझे दिखा रही है कि आप अपने partner से बहुत ज़्यादा निराश गुस्सा ठीक है विकाज यू वाई कि यह fire energy है देखते हैं क्यूं है यह energy प्लीज जब मैं इन वोर्स एंजल स्पिर्ट गाए प्लीज बताएं Ace of Vand के energy यहाँ पर क्यों निकल कर आए है Ace of Vand को clarify कर रहा है Six of Vand जो के आप काफी उदास महसूस करते हुए यहाँ पर दिख रहे हैं मुझे ठीक है अपने partner की तरफ से आप उदास महसूस करते हुए नजर आ रहे हूँ लेकिन यह इस तरह की energy है जहाँ पर आपको अपने partner से जो expectations थी वो पूरी नहीं हुई या फिर आपके partner ने आपके expectations को तोड़ा है आपको चोड़ पहुंचाए है आपको hurt करा है और इस तरहां hurt करा है आपके partner ने कि आप किसी पर भी भरोसा नहीं कर पा रहे हूँ मतलब अगर कोई person आप से आकर अच्छे से बात भी कर रहा है हूँ उस person पर भी आप शक कर रहे हो कि है आपसे अच्छी से बात क्यों कर रहा है बाताब अपको लोगों पर शक हो रहा है अपने आस-पास लोगों पर आपको शक हो रहा है इस तरीके से आपके partner ने आपके भरूसे को तौड़ा है ना कि आप हर पर्सन पर डाउट करते हुए, हर पर्सन पर शक करते हुए, नजर आ रहे हुए, इवन मैं देख रहे हुँ कि पास्ट में भी काफी हटक आपको अपने पार्टनर पर भी डाउट रहा है, अपने पार्टनर पर भी शक रहा है, कि वो किसी और से प्यार करते हैं, व तो वहाँ पर शक नहीं होता है, वहाँ पर gratefulness होती है, कि वो person मेरी जिंदिगी में है, लेकिन आपके connection में क्या चीज है ना, आपके connection में compatibility, understanding नहीं है, ठीक है, हो सकता है, आपको लगता होगा, कि हाँ understanding है आपके connection पर, पर ऐसा नहीं है, क्योंकि अगर ये understanding, ये compatibility आपके connection में होती, तो ये शक आपको नहीं होता, और आपको कहीं न कहीं अपने partner पर शक है, आपको लगता है कि हाँ वो person आपके लावा भी और connections में है, या आपके partner आपके लावा भी और लोगों से बात करते हैं, ठीक है, आपके सामने रोते हैं, आप उन्हें हर बार माफ कर देती हो, और फिर से एक महीने, दो महीने बाद, छे महीने बाद, आपको फिर से छोड़ कर चले जाते हैं, फिर से आपसे breakup कर लेते हैं, क्योंकि जब तक आप खुद इस cycle को break नहीं करोगे, तब तक ये cycle break नहीं होगी, अगर आप भी एक pattern में हो, एक loop में फसे वे से हो, ठीक है, तो आपको भी जरूरत है कि आप इस cycle को break करो, आपके energy ऐसी भी दिख रहे हैं, क्योंकि ये दोनों ही fire की energy है, एक six of van है और एक ace of van है दोनों ही fire energy है, ये भी possible है कि आप दोनों के zodiac sign भी same है, Aries, Leo, Sagittarius, ठीक है, ऐसा भी possibility है कि आप दोनों के same zodiac sign है, ये सब चीज़े तब तक आपके relationship में रहेंगे, जब तक आप खुद को value नहीं दोगे, जब तक आप खुद की importance को नहीं समझोगे, अगर आप खुद को ही ह value अपनी समझनी पड़ती है, अपने self love में आना पड़ता है, लेकिन अगर आप ही self love के energy में नहीं हो, तो फिर कैसे चलेगा, है ना फिर कैसे आपके partner आपकी value को समझेंगे, तो ये सब चीज़े आपको ये guidance दे रहे हैं कि आपको अपना self love करना चाहिए, ये सब चीज़े आपको ये guidance दे रहे हैं कि आपको खुद को हलके में नहीं लेना है, है ना आपने आप उन लोगों में से हो जहां पर आप खुद को हलके में लेते हो, अपने connections में complaint ढूंदते हो, तो यहां पर मैं आपको true बाते बता रहे हूं, जो truly मुझे नजर आ रही हैं या पर, है ना तो आपको कहीं न कहीं चीज समझने की ज़रूरत है कि आपको इन चीज़ों को avoid करना, चीज़ों के लिए grateful रहना सिखो, आप चीज़ों में अच्छा ही नहीं देख रहे हो, आप चीज़ों में complaint जादा देख रहे हो, आप reasons ढूंद रहे हो, किसी चीज में किसी relationship में अच् विट्फुल होने के, यही तो law of attraction है, और क्या है law of attraction, ठीक है, तो इस energy में आप तब तक रहोगे, जब तक आप अपने अंदर वो self love नहीं ले लेते हो, अपने stand लेना नहीं सिख जाते हो, क्योंकि आपके partner को यही लगता है, कि वो बहुत जल्दी आपको manipulate कर सकते हैं, कैसे भ बात करोगे, तो मैं खुश हूँ, तुम मुझ से बात नहीं करोगे, तो मैं उदास हूँ, जब तक आप इस energy में रहोगे न, ठीक है, जब तक आप अपने power अपने partner को दे कर रखोगे, तब तक वो आपको control करेंगे, है ना, तो अगर नहीं control होना है, manipulate नहीं होना है, तो सम जो इस चीज़ को, बहुत अच्छे तरीके से समझो, six of one की energy ये भी बता रहे है कि आपके partner ने आपके expectations को तोड़ा है, आप expect, बहुत जल्दी expect करने लगते हो, बहुत जल्दी चीज़ों को expect करने लगते हो, आपके expectations एकदम से high हो जाती है, ठीक है, expectation को least रखना चाहिए, अगर नहीं चाहते हो, कि expectations टूटे, तो expectations को कम रखो, sorry, प्लीज जवान इन वोर्स, angels को रगाए, प्लीज बताए, two of one के energy हैं पर क्यों निकल कर आई है, आप दोलों के बीच में differences नजर आ रहे हैं, three of pentacles, आपके partner भी आपको लेकर श्रब करते हो नजर आ रहे हैं, आपके partner में जादा interest ले रहे हो, आजकल आप किसी और से जादो जादा बाते कर रहे हो, ऐसा या तो genuinely है, या फिर आप इनको दिखाने के लिए, प्रिटेंड करने के लिए, ऐसा कुछ कर रहे हुआ, जिसकी वज़ए से आपके partner बहुत ज़दा jealous महसूस कर रहे हैं, उन्हें लग र value समझी, उन्हें लगता है कि वो आपके लिए कुछ कर ही नहीं पाए है, इस connection के लिए वो कुछ कर ही नहीं पाए है, ऐसा आपके partner को feel हो रहा है, आप दोनों के बीच में differences भी हो सकते हैं, caste, religion, status, age, gap, family, background को लेकर differences भी आप दोनों के बीच में हो सकते हैं, अब आपके partner क्य कर रहे हैं, वो three of pentacles के energy में है, किसी से तो वो बाते कर रहे हैं आपको, आपको लेकर, किसी से तो उनकी बाते चल रहे हैं, ठीक है, किसी से वो guidance ले रहे हैं कि मैं क्या करूँ, मैं उससे बात करूँ, तो कहरूँ कैसे, उन्हों नहीं ये रास्ते खुद ही बंद करें, अगर मैं ऐसे में गया, तो फिर उन्हीं की बेज़ती है, उनको ऐसा लग रहा है, उनको ये चीज लग रहे है, कि अगर मैं आप ऐसे गया, तो मैं खुद ही उससे दूर गया हूँ, और अगर मैं खुद उसके सामने जाकर पहला प्रोच करूँगा, तो मेरी बेज़ती है वो मेरे बारे में यही सोचेगी या वो मेरे बारे में यही सोचेगा कि गया तो यह खुद था खुद ही वापस आ गया है ना तो यह आपके partner को लग रहा है क्योंकि उनका ego बहुत हाए है उनका pride बहुत हाए है और वो यह सोचते बें नज़र आ रहे हैं कि अब उन्हें क्या करना चाहिए, कैसे आपको प्रोच करना चाहिए Seven of Cup Confusions दिखा रहा है, ठीक है Seven of Cup Confusions दिखाता है With King of Swords, ओके, मेभी जिस विक्ति के बारे में आप सोच रहो ना यह person बहुत ज़्यादा selfish रहे हैं past में, ठीक है, बहुत selfish थे, बहुत सर्फ अपने बारे में सोचना, अपनी खुशियों के बारे में सोचना है ना, खुद को खुश कैसे रख सकते हैं, या खुद को happy ऐसे रख सकते हैं, इसी बारे में आपके partner ने सोचा है, कभी ये नहीं सोचा कि आप क्या सोचते हो, है ना, आपको किन किन चीजों से hurt होता है, आपको क्या पसंद है, क्या ना पसंद है, उन चीजों के बारे में इस विक्ति ने कभी नहीं सोचा, यह बहुत ही selfish रहे हैं, हो सकता है यह सिर्फ आपके साथ किसी ना किसी मतलब के लिए जुड़े थे, ठीक है क्योंकि आपसे हो सकता है इनको financially help मिल रही थी, क्या ऐसा हो सकता है कि आपसे ने emotional support मिल रहा था, आपकी तरफ यह physical attraction था, इसलिए यह आपके साथ जुड़े थे, तब शायद इनके अंदर इतना love नहीं था, उनके लिए यह relationship एक casual relationship की तरह था, एक time pass relationship के लिए था, लेकिन अब आप इन चीजों को समझ चुके हो, अब आप करना चाते हो, आपको लगता है कि इस person पर आप बहुत समय अपना बरबाद कर चुके हो, आपको यह लगता है कि अब और समय आप बरबाद नहीं करना चाते हो, ऐसे connection पे जिस connection से आपको कुछ भी नहीं मिल रहा है, है ना, you are in that energy, आपको लगता है कि इस connection में, like अगर आप आपने इस connection को जितना समय दिया है, उसे जादा समय आपने अपने career को, अपनी job, अपने business को दिया होता है, तो शायद आप बहुत successful होते हैं, आपनी family को अतना time दिया होता है, तो शायद आप खुश होते हैं, लेकिन आपने इस विक्ति को priority बनाया, आपने इस person को बहुत strongly अपनी priority बनाया है, है ना, तो अब आपको भी कहीं हद तक ये लगता है, तो अगर ये person आते भी है आपके पास, तो मुझे लगता है कि आपको confused कर देंगे, ठीक है, आप confused हो जाओगी, कि फिर से आप इस connection में जाओ या नहीं जाओ, अब आपकी इच्छा है, आपको लगत है कि जो suffering's आपको मिली है, वो आपके हिस्से की नहीं है, आपको लगता है कि suffering's आपको आपके हिस्से की नहीं है, page of cup की energy को यहाँ पर clarify कर रहा है, जहां बहुत overthinking कर रहे हो, six of souls, आप इतनी overthinking कर रहे हो, जहां पर आप चैन से सो भी नहीं पारे हो, आपकी energy है, आप रात क सो नहीं पारे हो, ना सो पाने की वज़े से health issues create होते हुए नजर आ रहे हैं आपको, है ना, तो ऐसा मत करो, सोया करो, सही से नीन लिया करो, ठीक है, overthinking करने से कुछ नहीं होगा, अपने आपको जतना positive रखोगे, जतना positive mindset में आओगे, उतनी vibrations high होंगी, ठीक है, तो उतना आ आपका glow बढ़ेगा, उतना आपका aura increase होगा, है ना, positive होगा, so yes, मुझे ऐसा भी दिख रहे हैं, आप बहुत जादा चीजों को लेकर overthinking करते हो, आप थोड़ impulsive भी हो, आप जल्दी से बुरा मान जाते हो, जल्दी react कर देते हो चीजों पर, patience की थोड़ी कमी है, लेकिन energy है यहां पर, two of cup को यहां पर seven of cup के energy clarify कर रहे हैं, आप देखे हो seven of cup दो बार निकल कर आया है, कितनी ज़्यादा confusion है आपके partner के mind में, वो यह कैसी energy में नज़र आ रहे हैं, जहां पर काश ऐसा हो जाएं, काश वो मुझ से बात कर ले, काश सब कुछ अपने आप ही ठीक हो जाएं, काश वो खुद मुझे अपरोच कर ले, काश हम कहीं मिल जाएं और हम दोनों के बीच में बातचीत हो जाएं, सब सही हो जाएं, वो इस तरीकी के energy में है, अपने ख्याली पुलाव बना रहे हैं, डे ड्रीमिंग कर रहे हैं, अपने एक काश के energy में, काश ऐसा हो ज decision, ten of pentacle, decision ना ले पाने की वज़स family भी हो सकती है, हो सकता है, इनके ओपर family का बहुत restriction है, इनकी family नहीं चाहती है, कि आप दुनों का connection आगे बढ़े हैं, हो सकता है, अपनी इनकी family इनको बहुत control करती है, इनको बताती है, कि तुम्हें ऐसे करना है, तुम्हें वैसे करना है है, तुम्हारा अच्छा बुरा हम समझते हैं, इनकी family हो सकता है, इनको emotional blackmail भी करती है, इनको बोलती है, कि तुम तुमने ये करा तो हम ये कर लेंगे, हम ऐसे कर लेंगे, ऐसा होता है ना कुछ families में, तो ये उनकी family की energy नजर आ रही है, जहां पर ये अपनी family से बहुत पोड़ना होगा, ये अपनी family के अग्यांस जाना पड़ेगा, जो ये करने के लिए तयार नहीं है, आप में और अपने प्यार में, इन्होंने अपनी family में, इन्होंने अपने family को या फिर अपने फर्ज को चुना है, यहां पर आप देख रहे हो ना, लेकिन अपने फर्ज को चुन कर यह किस हाल में, five of pentacle, ठीक है, दुखी है, उदास महसूस कर रहे हैं, और यह अगर दुखी हैं, उदास महसूस कर रहे हैं, इन्कम्प्लीट महसूस कर रहे हैं, अकेला पन भी महसूस कर रहे हैं, तो उससे इनकी family को कोई फर्ख नहीं पड़ आए, ठीक है, यह आप से दूर होकर लेकिन इनकी family को कोई फरक नहीं पड़ा है आज ये उसी energy में है जिस energy में आपको छोड़ कर गए थे एक समय धाना जहां पर आप अगर उदास थे तो इनको कोई फरक नहीं पड़ा था आज अगर ये उदास है तो इनकी family को कोई फरक नहीं पड़ा है इन् की communication उनकी और वाइब्स ऐसी है कि बहुत जुल्दी लोग उनसे इंप्रेस हो जाते हैं अट्रैक्ट हो जाते हैं आपके पार्टनर की तरफ से ठीक है पट magician के energy queen of wand के energy को clarify कर रही है which shows कि आपके partner ना like isn't that energy जहां पर उन्हें ना आपको चोड़ने का बहुत ज़्यदा पच्चतावा है यह person आपको clarity देना जाते है fire की energy और यहां पर यह सारी energy निकल कर आती है magician के energy सभी elements को दिखाता है तो यह person को आपको छोड़ने का बहुत ज़्यदा पच्चतावा है क्योंकि इस person को लगता है कि इनके पास चाहे बहुत options हैं बहुत लोग है इनके पीछे बहुत लोग इनसे impressed भी हैं लेकिन यह सिर्फ और सिर्फ आपके होकर रहना चाहते हैं इनके energy ऐसी है जहां पर इन्हें लगता है कि इन्होंने जो आपके साथ कराना वो deserve नहीं करते हो जैसा प्यार आप इन्हें देते आए हो जिस तरीके से आप इन्हें समालते आए हो इनके care करते आए हो इन्हें लगता है कि उस तरीके से कोई इनके लिए नहीं कर सकता ठीक है आपका प्यार pure था unconditional था उस चीज़ का अंदास आपके partner को हो चुका है और उन्हें लगता है कि चाहे उनके पीछे कितने ही लोग हो multiple options क्यों ना हो आपके partner के पास लेकिन वो फिर भी आपके दिवाने हुए यहाँ पर मुझे नजर आ रहे हैं ठीक है वो फिर भी आपकी दरफ devoted होकर रहना चाहते हैं वो अपनी life की किसी और option की दरफ देखना भी नहीं जाते हैं उनको मतल परसन अभी भी बैठे हुए नजर आ रहे हैं यह person अभी यहाँ पर भी आप गौर से इस card को देखोगे ना तो आपको लगएगा अभी भी यह बैठकर सोच रहे हैं अभी इन्हों ने अपने दिल में हर चीज़ चुपा रखी हैं लेकिन इतना मैं यहाँ पर देख पा रह कि आप इनकी लाइफ की abundance हो आप इनकी life में वापस आ जाओगे ना तो इनकी life में वह abundance वह खुशियां भी वापस आ जाएंगी इन्हें लगताए कि जबसे आप इनको छोड़ कर गए हूँना इनकी life से वह खुशियां सुकून भी चला गया है और उसे वापस लाने के बहुत सवाल हैं कि आपके पार्टनर ने जो करा वो क्यों करा उन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था क्या रीजन से उनकी यह सब करने के यह सारे सवाल आपके अंदर मैं देख रही हूं तो आप आप clarity चाहते हो आप clarity सीख करना चाहते हो और वो आपको मिलने वाली है यह पॉर पर होगा कि आप उन्हें चूस करते हो या नहीं करते हो तो यह पॉरसन वापस आते हुए भी यहां पर नजर आ रहे हैं आपको clarity देने के लिए और भी energies यहां पर check out करते हैं so let's see please divine universe angel spirit guide please और बताएं इस connection में क्या जानना जरूरी है अजकी reading में reviewers के लिए so this is judgment सबसे पहले judgment की energy है great judgment हो रही है यहां पर queen of cup this is 10 of wands justice 8 of cups night of swords 10 of cups and bottom energies page of swords okay so यहां पर मैं ऐसे देख रही हूँ कि आपके भी कर्मों का हिसाफ किताब हो रहा है ठीक है देखो अगर हमें कोई pain मिल रहा है ना अगर हमें कोई pain मिलता है कोई anxiety विलती है stress होता है या फिर separation से आपको जो बेचैनी हुई है pain हुई है कई ना कई उसका reason यह भी रहा है कि आपके pending कर्मास थे आप अपने कर्मास को चुका रहे थे ठीक है कई ना कई इस जनम में नहीं पिछले जनम में आपने कुछ ऐसे करम करें हैं जिसका चुकाना इस जनम में जरूरी था जिन कर्मा को clear करना इस जनम में आपके लिए जरूरी था शायद इसलिए आपको यह separation मिला है आपने भी बहुत पेन बहुत तकलीफ इस connection में देखी है और उस पेन उस तकलीफ का एहसास कहीं ना कहीं आपको बहुत अच्छे से हो चुका है और मैं यहाँ पर देख रही हूँ कि वो पेन वो तकलीफ आप जिस तरीके से भगवान से बार बार पूछते हो न क्या क्यों आपको यह separation मिला क्यों आप दोनों separate हुए अगर separate ही करना था तो क्यों आप इस विक्ति को मेरी जिंदगी में लेकर आए यह कुछ चीज़े आती है ना आपके दिमाग में तो इसका आंसर सर्फ यही है जज्ज्मेंट क्योंकि आपको भी अपने करमा को चुकाना था आपके भी कुछ पेंडिंग करमा से हो सकता है आपने इस नहीं पिछले पास लाइफ में कुछ ऐसा करा था जहां पर आपने अपने पार्टनर को यह पेंडिया था उनको यह सेपरेशन या इस तकलीफ से उन्हें गुजरना पड़ा था और आज इस बर्त में उन्होंने वो पेंड आपको दिया है ताकि वो करमा बालंस होना बहुत जरूरी होता है आप कार्मिक बागेज नहीं ले जिसका जवाब मुझे इस कार्टने दिया है यहां पर यहां पर खेंगेज देखे जाना तो क्वीन ओफ का आप मुझे रखता है कि आप अपने करमास को clear कर चुकियों, अपने कार्मिक डेप्ट को clear कर चुकियों, जो भी आपके pending करमास थे, अब आप आगे बढ़े हो, अब अपनी life में आगे बढ़े हो, अपनी spiritual जर्री में आगे बढ़ते हो, यहां पर नजर आ रहे हो, queen of cup की energy यह बता रहे है कि आप, आप highly emotional नहीं हो रहे हो, आप अपने emotions को balance में लेकर आ रहे हो, यानि अब ऐसा नहीं है कि अगर यह person आएगा और आपसे favor मांगेगा, आपसे मदद मांगेगा, तो आप मदद कर दोगे, आप favor कर दोगे, नहीं, आप उतने level तक अब उनकी मदद करना चाते हो, या उन पर favor क करना चाते हो, जतना आपको लगता है कि आपके लिए जरूरी है, आप अब expectations नहीं रखना चाते हो अपने partner पर, ठीक है, क्योंकि हर बार आपने past experience से यह चीज़ देख लिए, कि हर बार आपने जब भी इनसे expectations रखी है, इन्होंने आपको चोट ही पहुँचाई है, आपको हमेशा दुखी दिया है, यह person के उपर भी बहुत ज़दा burden मुझे नज़र आ रहा है, यह burden उनकी family का हो सकता है, यह burden किसी third person का हो सकता है, ठीक है, और उन्हें इस burden को clear करना होगा, उन्होंने maybe आप में और अपनी responsibilities में, जैसे मैंने कहा, अपनी responsibilities को आपके partner ने choose करा है, ले पचतावे का है, जो guilt और पचतावा उनके अंदर है, कि वो आपके साथ कुछ गलत करके आए है, और उन्हें जब तक आप माफ नहीं करोगे, उनके उपर से यह burden नहीं हटने वाला है, तो यह दो situations यहाँ पर मुझे देखने को मिली है, वो आपको justice देना चाहते हैं, उन्ह यहाँ पर भी energy है, eight of cups के energy है, यह person मतलब तब आपकी तरफ एंटर करते हुए नजर आ रहे हैं, जब आप आगे बढ़े उपनी life में, आपने अभी तक बहुत कोशश करी है, move on करने की, आप नहीं कर पा रहे हो, आप आगे नहीं बढ़ पा रहे हूँ, लेकिन अब आप प यहाँ पर यह ऐसी energy ज़रूर है, जहाँ पर आगे ज़रूर बढ़ते हो, नजर आ रहे हो, आप पीछे मुड़ कर नहीं देखना चाते हो, आप नहीं जाते हो, फिर से उन sufferings में जाना, फिर से उन pain को face करना, उस anxiety को face करना, जो आप आप अल्रेडी face करकर आ चुकी हो, आपके साथ एक साथ रहने के, एक घर में रहने के, आपके साथ शादी करने के, बच्चे होने के, ठीक है, एक अच्छी family create करने के, आपके साथ ये सपने देखते वे नजर आ रहे हैं, उन्हें लगता है कि अगर आप उनके साथ इस समय होते हैं, तो उनके साथ कितना अच् करते हैं या फिर आपके अपने फोन में आपकी फोटो देखेंगे वीडियो देखेंगे और उन से आपकी आपसे बाते करेंगे है ना उस फोटो से बाते करेंगे उस वीडियो से बाते करेंगे वो आपको अपने आज पास इमाजन करते हुए यहां पर नजर आ रहे हैं वो वे ड्रीमिंग करते हुए नजर आ रहा हैं क्योंकि यह परसां आपकी तरफ इतनी स्पीट से आ रहे हैं उनको भी बहुत जल्दी नहीं है इस चीज़ को लेकर कि आप उनके लिए क्या फील करते हो या आप उनके लिए क्या महसूस करते हो ठीक है जैसे ही वो शौर हो जाएंगे इस चीज़ को लेकर कि आप उनके लिए क्या महसूस करते हो आपके दिल में उनके लिए आज भी प्यार है तो वो खुद बखुद इसी स्पीट से आपके तरफ आएंगे, अचानक आपके पास आएंगे, ठीक है, लेकिन आने से पहले वो बिल्कुल पूरे तरीके से शौर हो जाना चाहते हैं, कि आप उनसे ही प्यार करते हो, आप किसी और की तरफ नहीं, अट्राक्टेड नहीं हो, या किसी और की तरफ committed नहीं हो रहे हो, ठीक है, इवन अगर आप किसी और की तरफ committed और attracted भी होना, ये person आपके लिए लड़ने के लिए भी तयार है, देखो किस तरीके से तलवार हाथ में ली हुए हैं, जैसे ये fight करने के लिए तयार हैं आपके लिए, ये लड़ने के लेकिन ये आपको give up नहीं करने देंगे, आपको किसी और का नहीं होने देंगे, तो yes, ये आपके लिए लड़ने के लिए भी तयार है, please divine universe, angels, spirit guide और guide करें, बताएं में reviewers को और क्या जानना जरूरी है, okay, I'm so sorry, light का issue हो राजकर, so यहाँ पर सबसे पहले energy आ रही है, the star, next card the lovers, okay, and five of pentacles, then we have eight of vans, the hierophant, great, page of vans, next we have is nine of pentacles, and bottom we have ace of pentacles, okay, maybe just vakti के बारे में आप सोच रहे हो ना, वो person आपके बारे में बहुत जादा सोच रहे है, मतलब उनके thought pattern में, उनके thoughts में, बहुत जादा हुआ, बहुत जादा हुआ, ठीक है, बहुत जादा आपके बारे में सोच रहेंगे, यापर कही energies ऐसे निकल कराई हैं, यह इसलिए क्योंकि वो इस चीज को महसूस कर चुके हैं, कि उनके दिल में आपके लिए intense love, intense feeling है, अभी तक वो भाग रहे थे, इस प्यार के नाम से वो भाग रहे थे, वो accept नहीं करना चाहते थे, कि वो आपसे प्यार करते हैं, या उनके दिल में आपके लिए प्यार है, वो इस चीज को अभी तक accept नहीं कर रहे थे, deny ही करते वे नजर आ रहे थे, लेकिन अब मैं देख रहे हूं कि उनको acceptance आ गई है इस चीज की, कि हाँ वो आपके, वो आपसे बहुत प्यार करते हैं, बहुत intense love, intense feeling है, और वो आपको छोड़ना नहीं चाहते हैं, इ किसी और को accept करना ही नहीं चाहते हैं, कोई third person अब उन्हें control नहीं कर सकता, उन्हें manipulate नहीं कर सकता, उन्हें वो जैसे आपसे ये promise करना चाहते हैं, कि वो आप जिंदगी भर आपका साथ देंगे, आपको assurance दिलाना चाहते हैं, कि वो आपसे बहुत प्यार करते हैं, ताकि आ soul में twin flame के energy है, तो yes आप लोग एक spiritual journey में हो, इस तरीकी के energy भी यहाँ पर हो सकती है, यह person आपके साथ ही शादी करना चाहते हैं, यह आपकी तरफ यह आगे बढ़ते हुए यहाँ पर नजर आ रहे हैं, उन्हें ऐसा लगता है कि उन्हें अब आगे अपनी जिंदगी आपक की तरफ तो, तो yes आप इन्हें कहीं न कहीं ऐसा कुछ सिखा देने वाले हो, I don't know किसकी energy है, जरूर मुझे बताएं कमेंस में, बर मुझे ऐसा लग रहा है कि आप उन्हें अच्छे तरीके से सिखा देने वाले हो, अपने behavior से, कि भई, अब आपको कोई time pass वाला connection नहीं चा बहुत प्रॉबलम होती है, आपको detachment से बहुत ज़्याइटी और depression हो जाता है, तो आप किसी भी तरीके के detachment को आप इस नहीं करना जाते हो, यह उस तरीके के energy है, जहाँ पर आप उनके साथ connected ही रहना जाते हो, अब अगर किसी selfish motive से भी आएंगे तो वो इस चीज को समझ जाएंगे कि आप time pass करने के लिए अपते यार नहीं हो, यह आपको यह देखते में नजर आ रहे हैं, बट आप कही न कहीं उस silent energy में हो, आप कहीं न कहीं उनको avoid करते हो, उनको ignore करते हो यहाँ पर दिख रहे हो, य वो आपके अंदर एक change देख रहे हैं, और वो change उनको बहुत ज़्यदा affect करता हो, यहाँ पर नजर आ रहा है, यह person जो भी आप दोनों के बीच में gap आ गया है, जो भी आप दोनों के बीच में दूरी आ गई है जैसे उसको खतम करना चाते हैं, वो खतम करना चाते हैं, यहा अगर इन्होंने कोई wall create करी है आप दोनों के बीच में तो जैसे उस wall को break कर देना चाते हैं, और आग्याप की तरफ बढ़ना चाते हैं, और आपको offer करना चाते हैं, अपना love आपको offer करते हुए, आपके partner नजर आ रहे हैं आपर, ठीक है, और यह energy आपको next six days के अंदर मिलन generation होने के chances हैं, okay, चले, कुछ love messages देखते हैं, sorry guys, यहां पर आजकल light का बहुत ज़्यादा fault हो रहा है, ठीक है, तो इस वज़े से, शालो, let's check out, please divine your divorce angel spirit guide, please guide करें, बताएं मेरे viewers को, क्या messages है मेरे viewers के partner के, वह जैसे आप से पूछना जाते हूं कि वह तुम मुझे क्यों ignore कर अच्छी नहीं लग रही है, मुझे और भी चीजों की तरफ ध्यान देना पढ़ रहा है, ठीक है, उनकी family, उनके लिए आना इतना असान नहीं है, आपको लगता हूँ कि first step लेना उनके लिए बहुत easy है, but no, it's not easy, easy नहीं है उनके लिए, उनके ओपर और और भी responsibilities है, अपन की मागना चाहते हैं, comeback करना चाहते हैं आपकी life में, बहुत guilty हैं, बहुत पचतार हैं, जिस भी तरीके से आपको treat कर गए हैं, जिस भी तरीके से गलत बरताव आपके साथ करके गए हैं, जैसे व्यक्ति आप से पूछना चाहते हूँ कि क्या अब भी आप उन्हें accept करने के तयार हो, और आप confused हो रहे हो, कि भई क्या जवाब दूम है, ठीक है, आप confused होते हैं, नजर आ रहे हैं, आपको confused नहीं होना है, मुझे ऐसे दिख रहे हैं, कि आप अपने confidence में answer देने वाले हो, ठीक है, आप उन्हें confidence में दिखा देने वाले हो, कि भई या तो आप long term connection रख हो, वो आकर आपको कहेंगे, कि उन्हें आपको अपनी situation बतानी है, बट आप कोई compromise और adjust करने वाले नहीं हो, और जरूरत भी नहीं है, कि आप compromise करो, प्यार में compromise नहीं होता है, हर चीज में compromise हो जाता है, लेकिन प्यार में नहीं होता है, वो आपकी pictures को kiss करते हुए नजर आ हैं, आपको बहुत ज़दा मिस कर रहे हैं, और उन्हें पता है कि आप भी उन्हें बहुत ज़दा मिस करते होगे, ठीक है, तो great ये कुछ आज आपके partner की energies हैं, I hope सो कि आपके साथ भी resonate हुई, अगर हुई है तो जल्दी से मुझे comments में बताएं, like, comment, follow, share and subscribe करे, claim करें इस reading को, notifications के लिए bell icon जोरू प्रेस करें, so ये थी आज की reading, thank you, bye and take care, मिलते हैं अगली वीडियो पे,